भाई रिव्यू करेंगे अवतार 2 की। जी हाँ भाई, अवतार 2 अभी धमाल मचा रही है, हर जगह पे छाई हुई है। इसकी हम तीन पहलू से रिव्यू करने वाले हैं, थोड़ा सा डिटेल्स और इसकी एक्सपीरियंस और मूवी के अंदर क्या है, क्या स्टोरी है, जो कि हमारी रिव्यू है एक्चुअली में, ठीक है। तो इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो देखिए डिटेल्स के बारे में अगर हम इसकी बात करें तो ये मूवी 2009 में आई हुई अवतार की एक सीक्वल है, इसकी सेकंड पार्ट है, जो अवतार 1 में, ठीक है, पहले पार्ट में इसकी जंगल सीन दिखाया गया था, जंगल की सैर करवाया गया था। और 2009 में भी जिस तरह का वीएफएक्स, जिस तरह की मतलब एक्सपीरियंस दिलाए थे इस फिल्म के, इस, इस फिल्म को लेकर के, जो पूरा जंगल में मैं घूम रहा हूँ, जंगल में ही मैं हूँ, ऐसा, ऐसा फील हुआ था 2009 में। और अगर 2022 में ये फिल्म को अगर बनाया जाता है तो क्या होगा इसका, आप ज़रा सोचो। इसकी जो डायरेक्टर है James Cameron, Cameron, James, James Cameron, क्या कमाल का डायरेक्टर है यार। उनकी जैसी फिल्म एक्सपीरियंस है, जिस तरह की फिल्म बनाने का इनका जो तजुर्बा है और किसी में नहीं है यार। ये फिल्म देख करके आपको बखूबी पता चल जाएगा कि किस तरह की फिल्म ये बनाए हैं। ओह कमाल है, एकदम कमाल है भाई। और अवतार 2 अब जब, जब देखने लगोगे, जब देखने लगोगे आपको ऐसा लगेगा कि मैं समंदर के अंदर ही बैठ के फिल्म देख रहा हूँ और मैं समंदर के अंदर हूँ और मेरे सामने ही ये सारे किरदार अपने किरदारों को निभा रहे हैं और ये सारा चीज़ चल रहा है। इस कदर आपको एक्सपीरियंस देती है ये मूवी, इस कदर एक्सपीरियंस देती है। मूवी की बजट है 2897 करोड़, 2897 करोड़। मतलब इतने पैसों से अगर फिल्म बनाया जाता है तो किस कदर बनेगा आप ज़रा सोचो। और ये बजट पूरा साफ झलकता है अवतार 2 फिल्म देखने के वक्त। जी हाँ भाई, मैं आपको लिटरली बोलता हूँ, आप समंदर के अंदर डूबे हुए हो, पानी के अंदर डूबे हुए हो और ये फिल्म आप देख रहे हो, ऐसा लगता है। और आप जो भी देख रहे हो, आपके आंखों के सामने जो भी चल रहा है भाई, ये Beyond Imagination है, Beyond Imagination है। आपके सपनों में भी ऐसा ख्याल नहीं आएगा कि ऐसा कुछ आपके आंखों के सामने कभी हो सकता है, सपनों में भी नहीं आएगा, ठीक है। हम जैसे गरीबों की तो छोड़ो, कोई अमीर घराने के, मतलब किसी शहजादे के सपनों में भी ऐसा ख्याल नहीं आएगा जिसको जेम्स कैमरन फिल्म में उतारे हैं। ऐसा एक्सपीरियंस दिलाएंगे, ऐसा एक्सपीरियंस दिलाएंगे, कोई सोचा ही नहीं होगा यार। खतरनाक, बहुत ही ज़्यादा मस्त लगा, बहुत ही ज़्यादा मस्त लगा। और अगर इसकी नेक्स्ट पार्ट के बारे में अगर बात करें तो 2028 तक इसकी 5 सीक्वल आने वाली है। जी हाँ गाइस, 5 सीक्वल आने वाली है। मतलब 2028 तक और 3 पार्ट अवतार 3, अवतार 4 और अवतार 5 और 3 पार्ट आने वाली है। ये तो बहुत ही कमाल का न्यूज़ है भाई कि और 3 ठो पार्ट हमें देखने को मिलेगा, इस तरह की एक्सपीरियंस और 3 ठो पार्ट के लेने को हमें मिलेगा। तो अगर इंडिया की रिलीज़ के बारे में अगर बात करें तो इंडिया के 3000 स्क्रीन में ये फिल्म को रिलीज़ किया गया है। और इसकी फर्स्ट डे कलेक्शन के बारे में हम बात करें तो पहले जैसा हमारा प्रिडिक्शन था उसी हिसाब से अप टू 40 करोड़ ये फिल्म कलेक्शन कर चुकी है। जी हाँ भाई, 38 करोड़ तक ये फिल्म इंडिया में कलेक्शन कर चुकी है और कई जगह पे नहीं भी लगी है, लेकिन फिर भी ये फिल्म को लोग काफ़ी दिनों से इंतज़ार कर रहे थे। जब इसकी मतलब ओरिजिनल लैंग्वेज में आया था, इंग्लिश में आया था, तो तभी तभी से लोग इंतज़ार कर रहे थे कि इस कदर बी एफ एक्स, इस तरह के किरदार, इस तरह की एक फ़िल्म के देखने की एक्सपीरियंस 2009 वाला वो, वो अवतार 1 को देख करके लोगों की एक्साइटमेंट थोड़ा था, तो इसी वजह से फिल्म कमाल कर रही है और बहुत कमाल करेगी। ऐसी फिल्म कमाल करनी भी चाहिए। और अभी हम बात करते हैं फिल्म के बारे में, फिल्म की स्टोरी के बारे में। भाई ये हॉलीवुड मूवी है, हॉलीवुड मूवी में बहुत ज़्यादा एक्शन होता है, स्टोरी नाम का ऐसा कुछ नहीं होता है जैसे कि हमारे इंडियन फिल्म में होता है, लेकिन इसमें ऐसा भी नहीं है, इसमें स्टोरी भी है और इस कदर स्टोरी है, ऐसी ट्विस्ट है, आप देख के आपको मज़ा आ जाएगा। और जिस तरह के क्लाइमैक्स है इसमें, जिस तरह की क्लाइमैक्स है, आपको लगेगा ही नहीं मतलब कि ये एक हॉलीवुड मूवी है और हॉलीवुड मूवी की फाइटिंग है, ये है बस। आपको ऐसा लगेगा कि ये एक दमदार स्टोरी है, एक दमदार कंसेप्ट है इसमें। बहुत मज़ा आया भाई। मैं लिटरली बोलता हूँ, मैं हॉलीवुड मूवी को इतना पसंद नहीं करता हूँ, नहीं करता हूँ, लेकिन रिव्यू देने के चक्कर में ये फिल्म मैंने देखा। सच बताता हूँ भाई, रिव्यू देने के चक्कर में मैं ये फिल्म देखा कि ये फिल्म की अभी इतनी वाहवाही हो रही है, इतना प्रचार हो रहा है, तो मैं थोड़ा देख लेता हूँ। और जब मैंने देखा, ओह कमाल है यार, कमाल है। ऊपर से मैं आ, अपने इवनिंग शो में गया था, काम के सिलसिले में दिन भर जा नहीं पाया, तो इवनिंग शो में गया था, तो इतना मज़ा आया, ओह बहुत मज़ा आया भाई। अब जाओ देखो, ऐसी एक्सपीरियंस बार बार नहीं मिलती भाई। इतना मज़ा आ रहा है फिल्म देख करके, आप एक अलग दुनिया में, एक सपनों की दुनिया में, एक ख्यालों की दुनिया में आप पहुंच जाओगे। ऐसा फिल्म कमाल है यार। जेम्स कैमरन सैल्यूट है भाई, आपकी आपकी डायरेक्शन को सैल्यूट है।